Good morning, welcome to our channel RDS Group of School Students, आज की वीडियो में हम आपको Hindi First का Chapter First explain करेंगे तो आपकी Hindi First की बुक है रिम जिम Open your book Chapter First सबसे पहले हम आपको इंडेक्स के बारे में बताएंगे कहां क्या है, कहां क्या है, यानि कहां पर क्या है इसमें मतलब कितने Chapter है, कौन कौन से Chapter है, इसके बारे में तो आपका सब First Chapter है कक्कू कौन से Chapter है, कक्कू तो Students, कक्कू एक Poem है, कक्कू का आर्थ होता है कोयल तो आएए देखते हैं हमारी Poem क्या है हमारी फर्स्ट पोयम है कक्कू यानि कक्कू की माणी में बताया था कोयल तो स्टुरेंट्स इस पोयम में बताया जाएगा कक्कू यानि कोयल क्या क्या करती है कैसे रहती है, क्या बोलती है कैसे चुड़ती है और कैसे सक करती है आये स्टुडेंट्स देखते हैं पोयम नाम है उसका कक्कू कक्कू माने कोयल होता नाम है उसका कक्कू ये बच्चा जो है कहता है नाम है उसका कक्कू क्या है कक्कू नाम है कक्कू माने क्या होता है कोयल होता है लेकिन या तो दिन भर रोता लेकिन या तो दिनबर रोता, कौन रोता है, कक्कु यानि कोयल, कोयल देखिए, दिनबर बोलती रहती है, कु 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 करके बोलती रहती है, तो लेकिन या तो दिनबर रोता, कक्कु यानि दिनबर रोता है, बच्चा कहता है कक्कु या तो दिनबर रोता है, इसलिए हम इसे चिढ़ाते कहते इसको सक्कू जैसे यह को करते रहती है तो सबी लोग जो भी इसकी आवाज सुनते हैं तो क्या करते हैं मतलब इसको चिढ़ाने के लिए क्या करते हैं इसी की आवाज में बोलने लगते हैं कहते इसको सक्कू कहते क्या इसको है सक्कू और इसको सक्क होता है क कोई और भी मेरी नकल उतार रहा हो नाम है उसका कक्कु नाम है कि कोईल माने मिस्री जैसी मिठी जिसकी बोली कैसी मिठी मिठी जैसी है या तो जाता भड़क करो जब इससे तनिक ठिठोली यानि कक्कु जो है यानि कोयल है इसकी आवाज तो बहुत ही मीठी और सुरीली जैसी है और जरासा भी इसकी आवाज में अगर बोलो जैसे कोयल कूक रही है और अगर कोई उससे चिड़ाता है तो क्या एकदम से भड़क जाती और भड़क कर क्या करती है गुसे में और जोड़ जोड़ से आवाजे करने लगती है इससे तनिक ठिठोली इससे अगर जरासा भी मजाक ठिठोली का मतलब होता है अर्थ होता है मजाक करना जरासा भी इससे कोई मजाक में कू कू करने लगता है तो या चिड कक्कु नाम क्या है कक्कु कक्कु वा जो गाना गाए बात बात में जो चिड़ जाए कक्कु वा जो गाना गाता है बात बात में चिड़ जाता है रहता मुझो सदा फुलाए गाना जिसको जराना है जो हमेशा मुझी फुलाए रहता है और गाना उसको बिल्कुल भी नहीं आ है क्वा-था इनों फॉक है जला तका आए है मूह पूल जाता है यहां जिस्का हरा भी नाय है जो यानि इसको नहीं बहुति आसे जगडा अलुं कोक से क्यों नहीं कहता है यहांकै है करता है तो उसको क्या कह दिया जब वो भड़क रहा था तो उसको क्या कह दिया भक्कु कह दिया तो ऐसे जगडा लू यानि ऐसे जगडा करता है यानि जो कक्कु होता है ऐसे जगडा करता है उसे क्यों ना हम क्या कहें जग्कु कहें नाम है उसका कक्कु नाम है उसका क्कु नाम है तो आये स्टुडिट एक बाफेर से मापको बताते हैं इस पोयम में जो बच्चा है वो कोयल के बारे में बता रहा है